प्रिजा वर्मा खबर चिला विष्णौर से है जहां से हम आपको दिखाता है हमारे संबादाता तुशा वर्मा की खास सिपोर्ट चादपुर थाना शेतर के ग्राम चेली में दो दिल पूर हुए विवात में पेट पे लगी गुमचोट का इलाज करा रहे व्रत की मौत हो गई तुशाय परेजनों ने थानी के सामने शवरक कर हनामा किया प्रभारी निरिक शक्ते घटा की रिपोर्ट दर्च करने और जल्दी आरोफियों को ग्रफ्तार करने का आश्वा संदे कर मामला शांत कराया दरसल आपको बता दें ग्राम चेली निवासी 65 वश्य खचेड़ों खान का परोस में रहने वाले आजाद खान वे इश्रत अली से गंदे पानी की निकासी को लेकर विवास हो गया था आरोफ है कि विवाद में आजाद खान और उसके पुद्र अंजार और इश्रत वे उसके भाई इकराम ने मिलकर खचेड़ों की पिटाई की थी पेट पर एट से हमला की जाने से उसके गुंचोट लग गई थी जिसको अस्पताल में भर्ती खराया गया था चहां से प्रात में कुपचार देने के बाद चिकी सको ने खायल को हार संटर रेफर कर दिया चहां इलाज के दुरान उसकी मौत हो गई सुछना पर पहुची पुलिस ने शब को कब से मेले कर पोस्माटम के लिए भेश सिया पोस्माटम होने के बाद परिजन शब को लेकर कोटवाली पहुचे और शब रखे वहन को कोटवाली के सामने खड़ा कर दिया आरफ्यों की ग्रफतारी की मांग को लेकर हंगामा किया ग्रामीरों की पुलिस कर्मियों से फीखी नौक छोग भी हुई प्रभारी निरिशब राजेश कुमार बैसना ने हंगामा कर रहे ग्रामीरों को गटना की रिपोर्ट दर्ज कर ले चाने और आरफ्यों को जल्द ग्रफतार करने का आश्वा संदी कर मामला शान कराया क्यों होई थी जगड़ा कुछ पता सरूर अस्त्री की बज़े से लड़ाई होई थी वो खाट डालकर नंगा पढ़े रहाता है अच्छाइड को मोट से खाली देता है हम जैसे निकल दे तो हम गाली दे से बोलता है फिर उसके बाद क्या हुआ उन्होंने बड़े मिया ख़लेते हुआ उन्हों कर वाद निकलेंगे जिए तो नोंने उनके इस मलब शरापी रखी लड़के ने इकराम उलिया है उन्हें चार पाँच ही उमारी उनके पेट में पर क्या हुआ हैं यह अच्छे तो क्या चाहते हैं अप और इसी के साफ जिवरए बंधन समाचार के साथ